हेलो फ्रेंटस आज हम जावा में किसी मैर्टिक्स का डाइगुनल ऐल्मेंट प्रिंट करना दिखेंगे तो डाइगुनल ऐल्मेंट होता क्या इसको समाझ लेते हैं सिंपल यह मैर्टिक्स का एक्जामपल है 1-2-3-4-5-6-7-8-9 इसमें diagonal element हो जाएगा 159 जो तिर्षा वाला होता है वो diagonal यह main diagonal हो गया minor diagonal हो जाएगा 357 यह minor diagonal हो गया हमें print करना है 159 को print करना है जो मेरा main diagonal है इसे जावा प्रोग्रामिंग के थूँ प्रिंट करेंगे अगर आपको मेरा वीडियो पसंद रहता है तो प्लीज मैंने चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक और कॉमेंट जरूर करें अगर आप किसी प्रोग्राम में चाहते हैं नीचे डिस्किप्शन में फ्लेस्बूक इंस्टाग्राम का लिंक है वहाँ से आप कॉंट स्कैनर एस सी वर्टू कर देते हैं निउँ एनर इस्टेम डॉट इन यह हम दे दिये एक एक वर्यबल को स्टोर करेंगे वर्यबल में वैलू उसके लिए हम स्कैनर लगा दिया अब क्या करेंगे हम सिंपल फॉर लूप लगाएंगे फॉर आइक वल्टु जी रो आई लेस देन ठीरी जे प्लस प्लस यह हो गया कलम के लिए अब पॉकेट में वैलू इंपूट करेंगे तो उसके साथ मैसेज देते हैं तो सिस्टेम डॉट आउट डॉट प्रिंट एलन प्रिंट ही देते हैं प्रिंट इंटर नंबर इन पॉकेट बना जेते हैं हम एक और आई देते हैं रो के लिए इस पॉकेट को क्लोज करते हैं फ्ति नया पॉकेट बनाते हैं इसमें हम दी प्लत पीव को क्लोज कर देते हैं इसके साथ क्या होगा घो मेरा क्लम ऑनड रोक बेलू डिस्प्ली करेगा श्रम जा रहा अब क्या करेंगा हम ए आई जा को कर दो है sc.nextint इससे क्या हो गया एक एक फॉकेट में हम स्कैनर के साथ से भैलू को जो इंपुट करेंगे उसको इस्टोर कर दिये इस्टोर करने के बाद अब क्या करेंगे मैट्रिक्स को प्रिंट करना है तो सिस्टेम dot out dot print ln ln matrix is for i equal to 0, i less than 3, i++ फिर column ये row के लिए हो गया अब क्या करेंगे हम इंपूट कर दिये अब क्या करेंगे हम सिंपल प्रिंट करना है तो सिस्टेम dot out dot print ai j और स्पेस लगा देते हैं ताकि क्या हो एक नम्मर के बाद दूसरा नम्मर जब प्रिंट हो सिस्टेम dot out dot print ai इस से क्या होगा एक प्रिंट हो जाय सिंपल समझेंगे 123 प्रिंट हो तो निक्स्ट लाइन जब 456 प्रिंट हो तो लाइन प्रिंट हो जालो जेते हैं हम 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, मेरे टिक्स मेरे प्रिंट हो गया अब इस जो है इसको हम कॉपी कर लेते हैं लोकेशन को कॉपी करने के बाद हम यहां राके इसको पेस्ट कर देते हैं कि हमें ध्यान देना है प्रिंट हमें क्या करना है 159 तो 159 को छोर के सब को अलग कर देते हैं 159 प्रिंट करना है कि इसको हम कट कर लेते हैं नीचे पेश्ट कर देते हैं कट कर लिए नीचे पेश्ट कर दिए और टू को भी हम हटा लेते हैं अब हमें ध्यान क्या देना है यहां पर गौर से देखेंगे क्या है जब रो नंवर यह मेरा रों नमर है यहां कलम नमर है यह औल वेस देख सकते हैं 159 में एकल अर्वन अमर ओक्वल ंर्चनो कल म ओल और टू कलम नंवर और इकलम नम्र तो कलम नंवर इस तरह कोई किसी भी value में फोर्म में row number and column number equal नहीं है यानि जब row number and column number equal होगा तो वो मेरा क्या हो जाएगा diagonal mean diagonal element होगा तो simple हम यहाँ क्या करेंगे एक condition लगा देते हैं उसके लिए हम क्या करते हैं पहले तो for loop लगाएंगे for i equal to 0 i less than 3 i plus plus फिर for j equal to 0 j less than 3 j plus plus इसमें condition लगाने से पहले हम क्या करते हैं यहाँ पर एक message देते हैं dot out dot print talent diagonal elements are simple of print करना है तो condition लगाएंगे if i equal to equal to j याने row and column जब बराबर हो तब system dot out dot print ln print simple देते हैं a i j plus में space लगाएंगे अब इसको compile कर लेते हैं compile करने को आज इसको हम run करेंगे इसको 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 5 9 मेरा diagonal element print हो गया है 1 5 9 simple समझेंगे logic क्या है जो तेच्छा है यह मेरा mean diagonal है 1 5 9 main diagonal print करने के लिए सबसे पहले तो हम location नमर ध्यान देंगे location नमर क्या है row and column दोनों main diagonal का बराबर है तो इसके लिए हम क्या किये है simple एक condition लगा दिये हम यहां पे if i equal to equal to j जिस value में बराबर है जहां पे row and column का value उसका value को print करना है इस तरह mean diagonal element मेरा print हो जाएगा तो फ्रेंट्स मेरे चैनल को प्रेश सबस्क्राइब किजिए वीडियो को लाइक और कॉमेंट जरूर किजिए जाएब फञे रहतें